को है अभे दोस्तों मैं परभीस नइए पर पर्फ्रत एक अपय आपके सामने लामुक्र वैं अब सब कषभें तो आज तो मैंच अफ्रीजन नकीधिक यार दोस्तों अई ढूर दूसरी है जयез Propor तो इसको पूरी के पूरी तरह से हम बाई मेब समझेंगे दोस्तों इसको समझने के लिए हमें एक पार पुना ये व्यास लदी आरी और ये सदलज लदी आरी और यहां पर हरी का बेरास है हरी का बेरास है अब्यास लदी है यह व्यास और यह जो लदी है वो अब्यास वहां हो आलिए व्यास प्रियूजरा पर नेआने के अब्यास प्रियूज़े है इस व्यास प्रियूज़ा आपको जो श्यूब्ट प्रियूज़ा है दिखना यह निकल कहां से रहे है व्यास नदी कहां से आ रहे है हिमाचारपुते इसके पाने का प्रियूग करने के लिए एक जो योजना बरे दोस्तों वह बने पंजा प्लस सार्याना प्लस राजस्ता यह इन तीनों की संयूद परियूज़ा प्लस इस व्यास से उपर दोस्तों एक नदी आती है रावी जो सिंदू की सबसे छोटी दोस्तों पहले हम इन दोनों को समझ लेते हैं कि यह प्रियोजना क्यों को बहुत देखां दोस्तों रावी और व्यास कि जल विवाद किस पानी का प्रियोग कैसे करें इस जल विवाद को निप्टाने के लिए राजीब गांदी वह पंजाब के मुख्यमंत्री लॉंगोवाल लॉंगोवाल के बीच में एक समझोता हुआ कि अब इसके पानी के बटवाना करने के लिए आयोग का बनाया गया है 1986 में जिसे इराडी आयोग के देदा है इस आयोग ने निर्णन दिया कि इस गाली व्यास और सथ्लेज के जो कूल पारी है वह जो राजस्तान को हरी के बेज़ इंद्रा गांधी नहर से जो दिया जाए आपको कि इस पानी का इस प्रियोजना का क्या हो रहा तो इसके प्राजस्तान को एट पॉइंट जीओ एंसी एक्टिफ है पानी मिलना तेया हुआ लेकिन आंको इंद्रा गांधी नहर से खुल कितना पानी मिलना था इस प्रियोजना को बनाया है इस प्रियोजना से इसका अख्राण निकाल रहा है तो इसके ओपर दोस्तों देखना यहां पर देखना आप मैंने आपको बताने था कि जो इसके संगम बद्ध जो सत्रज गदी पर है एक भाक्रा बांग बनाया गया और एक नांगल बांग बनाया गया इसको इसके समझना जरूड़ी है तभी यह समझ नाएगा अब इसके लिए ख्याता है कि जीर्ट काम में राजस्तान को बराबर पानी मिले तो दोस्तों इसके ऊपर देखना एक पड़ो बांग मनाया गया कौन सा पड़ो बांग हिओव और एक पौंग बांग इसके पौंग बांग बनाया गया हमांग हमानग बनाया गया फेकर यह अब देखना हम यह मेहतोकुन क्यों हो जाता है कि जो पड़ों बांध लगए पड़ों बांध लाना कि मंदी इसे एक नहर निकाली गई और यह नहर किसमें निकाली गई? का नहां से नहां निकाल कर बाख्रा नागर में ढाली गए इसका उद्रिस्टिक किमल यह की था दोस्तों यह पड़ो बाख्रा में इसके पानी को जल आपूर्तिक बराबर रखने के लिए इस बाख्रा का निर्मान किया है, पढ़ो बाख्रा में इसके बाख्रा के जल आपूर्तिक को बनाए रखने में पढ़ो से यह निकाली गई और इसके बीहेर नामक इसतान कि इसके पानी की नामक इस पर इस पर एक विरुप सही अंत्र भी बनाया गया है दोस्तों जिस पर कुल जो 990 मेगावर्ट विजली का उपधन होता था कितना बिहर नाथ पड़ों से जो नहां निकाल की और ये कौन सा हिस्तान है भी है कहीं कहीं पर ये बिहर बाहन पी लिकाल लेकिन पड़ों पड़ों से पॉँदू पड़ों से बहुत दोस्तों पाख्रा नागर में डाले किसे पागोवां से लगब और ने दढ़ी की सब्हुत प्रकशानान देखने से ने हैड़ कि इसका मतलब था भाकणा के अंदर जो जल आपूर्थी उसको बराबर बनाए रखने क्योंकि इस पाली को करता था पंजाब रियना और राजस्ता लेकिन पॉंग से जो नहर निकाले कि उसका एक मत्रहुत्य से था कि जो इंद्रा कांदी नहर प्रयोजना के जो पानी दिया ज और यहां से इंद्रागांदी नहर के मातियू से हमको यह था जाताए लेकिन व्यास नदी पर कितने बान बनाएगे एक पड़ो और एक पड़ो का पानी किसमें भाखणा में अब दोस्तों जो नहर निकाले गई इस पर भी दोस्तों जो विदुट सेयंत्र है पांच इंटू चासट यहां से कुल कितनी तो यहां से जो कुल विदुट का उत्पन होता था वह 300 मेगावाट भी जगी कहां से पॉंग से जो विदुट का उत्पन होता था वह किभन का था नौ से मुतैं और भूसतों ध्यान रखना अब मोगां आपको पूछे कि यहां पर देमा हमाँ या पर हैं जू पर-फ़ोटी नाइन ऑन-पर-मंडी में निप कर नपर हैं नाइस किस तो पर-बाक में ब्राजस्तान को जितनी भी विदूद प्रयोजना है उसमें से सबसे जधा जो विदूद निलती राजस्तान को वियास प्रयोजना से से याद रखना है नौसो नबे का 20 परसेंट और यहां जो जो विदुत उपादन हो लिए तीर सो नबे उसका उन्साइट परसेंट तो राजस्तान को किसी परियोजना से सबसे ज़दा यदि विदुत उपादन या उद्यूत की आपूरती होती तो व्यास परियोजना से और दोस्तों मैं बता जाते हूं यह प्रस्तना लट अप टाइंट इन कॉंपीटिशन याद रखना दोस्तों तो यह था आपना व्यास व्यास में एक बड़े बड़े इस तर्फ में पूरो समझा देता हूँ कि व्यास व्यास पर दो वान बनाएके एक पड़ो जो मंडी में था इससे नहर निकाली कि जिसका उद्यसिता भागडा के जल आपरती को बनाबर बनाए रखना इसके उपर ए पड़ोबान में राजस्तान का इससे नहर निकाली के लिए इसके आपरती को बराबर बनाए रखने के लिए और यहां पर छे रेक्टर है पांच से चाहसत में और एक से चाहसत और कुण कितना में बिजी उत्पदन होती 390 और राजस्तान का हिस्सा कितना फिफ्टी नाइ यहां से परहते राजस्तान को सबसे जीए तो व्यास पर्योजना से मिलती है और एक सबसंतों जरता हूं कि आपकर इसके टोस्तों मैं आपसा Nossa समयाता हूं कि जाकम किस और कि है इसके मैं समझादे कर लोग कर दो एक परताब बैठके कहां से चोटी साधरी से निकलती है और इस पर एक बाहन बनाए कि मैं आलिक जाखंपरिवजना जाखंपरिवजना कि दोस्तों कहां पर है प्रतापगर ठीके दोस्तों इसके इंदर मैं बता देता हूं दो नदिया दिया नदिया पूर कुल पांच में दिये एक सुकली एक कर्मोई यह दोनों मुख्य नहीं और आप याद रहो तो एक सीता माता यह सीता माता के अभ्यादन से भी हुज़ती है एक टाकिया और एक नालेश्वर कौन से नालेश्वर यह पांच में दिया निकिन आपको याद कितनी करती है यह दो की दोस्तों यह राजस्तान का सबसे उच्छा बनते हैं यह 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 जो परकांग है यह यह कहाँ से पॉब उयक्त हो यह देखना जाकम जो बांद है जाकम बांद है यह बना हुआ प्रतापगड और जक्मानिया जक्मानिया इसी लिए इसका ना जाकम बांध भी है दोस्तों राजस्तान का सबसे उंचा बांध है कितना है अब इससे जो सबसे जाना जो फाइदा प्रतापगड की दो तैसिर को एक दर्यामत प्लस प्रतापगड सर्वादिक फाइदा सर्वादिक फाइदा और यहां यह सीचाई होती है तेइस हजार पांग सो पांच 23,000 हेक्टर में सीचाई सीचाई कैसे नहरे निकाली गए कितनी नहरे निकाली गए और वो दोनों नहरे इस जाकम बांद से कितनी नहरे निकाली गए दोस्तों जाकम बांद से नहरे निकाली गए दोस्तों जाकम बांद से नहरे निकाली गए दोस्तों जाकम बांद से नहर ये सजात मान की इ doubles जारा ये इस जाक हम बाद का पिक अबार। कॉनसा है पिक होघित को आ लो ऑनिए जाता लुटे इम फार्विड ये रहा कि जाता है इंघ होड़ीलद के लिए प्रसु टेंगो लेंके परसिले सोसिंकी लीगालता है सीथल की माथ भूमी है यहीं पर मिला इन एक जो इसकाइजा दोस्तों इससे दो नहरे की इससे दो नहरे दोस्तों मुनेकों ऊक्षे गयर और यह दोस्ता कि holiday और ऑग गहां है in विदुद उत्पदन के विदुद उत्पदन के लिए ओसे पूरी हो जाते नहीं जाती है तो यह था आपका जखाया नहीं ही takiego होंग है हैं माही बजा सागरं के बाद दूसरा निंवांद की पैराष्टार केblue JEÁ पइड़ा के सबसे ज्यादा पारी नीच्य घंपांद का यह न पितमने तो दोस्तों यह थे मेरे दोनों आज के प्रियोज में लेकिन दोस्तों आज में नई शुरूहत करने जा रहा हूं कि मैं जितना पढ़ाऊंगा उसका टैस्ट भी उसके साथ ही रहता तो आओ दोस्तों अब हम इसके अगले करम में कि हमारे व्यास और जाकम से बनने वाले प्रु प्रियोजना और जाकम प्रियोजना पढ़ी उसके प्रस्ना कैसा है दोस्तों तो यह अब मेरा डेली का ट्रेड रहेगा दोस्तों जिससे आपको डेली के डेली उस प्रियोजना से आने वाले पूरे प्रस्त की जानकारी रहे जाए दोस्तों तो आओ पहला प्रियोजना कि किन राजियों के दोस्тов तो तुम्हें ने बताया था आपको की पंजाप है प्लस हर्याना है और प्लस राजसत्त याद रखता है तो तीन राजियों के यह स्थापना के प्रस्ता व्यास नदीव पर बने बांदो के नाम बताओं दोस्तों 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 कितने बांदों एक पड़ो यह बांदो है पर दूसरा फाँ वड़ा कर एक तुसरा पर दोस्तों कि यह बांदे यह समय दोस्तों किन्किन पूछे कि वह हुढ़ा कर दोस्तों के किस जिल्ले पर बना हुआ नम्मर एक दूस्तों यह व्यास नदीपर बना हुआ और कहां पर बना हुआ हुआ इमाचाब के कांगड़ा जिल्ले में पड़ों बांध का बना हो दोस्तों तो मंडी एक तहला आपके लिए यह अभी मोगन्रा न राजस्तान का हिस्ताय सदिना वह 159 ऑ इसका इससाइब को कि बाइब करातब ना कि बाइब मुश्पी को पोई प्रखने के लिए और पॉंग बाइब का व्ढेश से क्या थी और दोस्तों पंग बांद का जो गांदी नहर प्रयोजना है उसमें सीध काल में रवी की फसल को पानी की जड़ आवसित्ता होती है तब उस पानी की आवसित्ता को पूरा करने के लिए पूर्ग वांगे तो राजस्तान का सबसे उंचा बांद कौन सा है दोस्तो राजस्तान तो जाखम बांद कौन सा वजाएदा दोस्तो बांद कि सिले में स्थी दोस्तो परताप करेदा किस में स्थार्थ दोस्तो परताबर दोस्तों मैं आपकी लए छोड़ रहा हुए जो आपको कमेंट draft में लिखके मुझे बताना चालाnd성 je सब्सक्राइब बने तो आपको नाम बताना और राजस्तान को सरवादिक विदूत किस प्रियोजना से मिलती है दोस्तों तो यह थे मेरे व्यास और जाकम से समंधित प्रस्न दोस्तों तो आप बहुत अच्छे से ज़्यादा आप त्यारी करना चाहते हैं तो आप वीडियो देखें के बाद इन प्रस्नों के उत्पर आप जरूर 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 देखें और अपने दोस्तों में घरा है नमस्ते दोस्तों